हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो चाहे आप। jai maa taro में आपका स्वागत है। jai maa taro आपका अपना टैरो। सबसे पहले आप सबको हैप्पी लोहड़ी, आज लोहड़ी की आप सबको मुबारकबाद हो। आज की रीडिंग का टॉपिक है third party ke man mein kya chal raha hai aapke partner ke liye। जी हाँ, जिस पार्टनर के साथ, जिस जो आपका पार्टनर था इस टाइम उसके पास है, तो उसके लिए वो क्या सोच रही है। ये रीडिंग जो है ही she same gender सभी के लिए है, कलेक्टिव और timeless reading है। जब जी चाहे आप इसे देख सकते हो, जितनी रेजोनेट करे रख लेना, अदरवाइज आपको कोई ना कोई क्लैरिटी और एक प्यारी सी एडवाइस ज़रूर मिलेगी जो है आपके हित के लिए बेहद ही ज़रूरी। तो चलिए देखते हैं divine टैरो आपके लिए क्या लेके आते हैं। पॉजिटिव रहिए, अपने divine को याद कीजिए और रीडिंग देखने की तैयारी कीजिए। मन में पॉजिटिव रहता है तो जब मन पॉजिटिव रहता है तो रीडिंग सुनने में भी मज़ा आता है, क्लैरिटी भी अच्छे से मिलती है। अगर भावुक होते हैं तो कई बार होपलेस हो जाते हैं। चलिए guys, four of swords, nine of pentacle, judgement, queen of cups, six of wands, the star guys, page of wands, four of pentacles, फाइव ऑफ कप्स, जैसी रीडिंग का टॉपिक वैसे ही कार्ड। टेन ऑफ सोर्ड्स, देखते हैं बॉटम क्या है। हरिओम, चलिए आपके लिए तो सही है गाइस। बॉटम है ये फाइव ऑफ वॉन्ड्स। कैसी रही? चलिए यहाँ रख लेते हैं बॉटम, आपको अच्छे से नजर आए। बॉटम यहीं। चलिए पहले मैं आपको बता दूं, अगर एलिमेंट की बात करें तो यहाँ पे सभी साइन है, अर्थ साइन भी है, एयर साइन भी है, फायर साइन भी और वाटर साइन भी, यानी कि सभी राशियों के कार्ड यहाँ पे है। नंबर बोलने जा रही हूँ, हो सकता है आपके रिश्ते के लिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण नंबर हो। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर नंबर फोर इम्पोर्टेंट है, नंबर फाइव इम्पोर्टेंट है, नंबर सिक्स इम्पोर्टेंट है, नंबर नाइन इम्पोर्टेंट है, नंबर टेन इम्पोर्टेंट है, नंबर थर्टीन इम्पोर्टेंट है, नंबर इलेवन इम्पोर्टेंट है, नंबर सेवनटीन इम्पोर्टेंट है। तो अगर गाइस मोस्ट इम्पोर्टेंट की बात की जाए तो यहाँ फोर नंबर मोस्ट इम्पोर्टेंट है, फाइव नंबर मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगर आपके लिए फोर मोस्ट इम्पोर्टेंट है तो एट भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि डबल हो गया। फाइव अगर है तो टेन भी इम्पोर्टेंट है, तो ये दो नंबर जो है इम्पोर्टेंट है। हो सकता है इस डेट को आप कहीं घूमने गए हों या उन्होंने आपको प्रपोज किया हो या आपके साथ कुछ महत्वपूर्ण ऐसी यादें हो जो आप अपने साथ रखना चाहते हैं। और आप लोगों का बर्थडे भी हो सकता है या कोई ऐसा मंथ भी हो सकता है जिसमें खास वक्त आपने एक दूसरे साथ बिताया हो। चलिए शुरू करते हैं रीडिंग कि third party के मन में क्या चल रहा है आपके पर्सन के लिए। तो गाइस third party की जहां बात करें तो third party ने थोड़ा सा मैं पहले आपकी तरफ चलती हूँ। गाइस जो third party है उसकी वजह से आप काफ़ी परेशान हो। ये क्वीन ऑफ कप्स है जो वो आपकी एनर्जी है, क्योंकि आप वेट कर रहे हो अपने पर्सन का। अभी कि आपको पता है कि ये पर्सन third party की कंडीशन में है, लेकिन आप अब भी वेट कर रहे हो क्योंकि आपने जो है उम्मीद नहीं छोड़ी, उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। आपको पता है कि आपने रिश्ते में हमेशा लॉयल्टी बरती है, ट्रस्ट करा है, अच्छी चीज़ें दी हैं अपने पर्सन को। भगवान मान के आपने पर्सन को एक इस रिश्ते में कभी कोई कपट या छल नहीं किया। इसी वजह से आप दुखी हो, क्योंकि आपने इस रिश्ते को अपना सब कुछ समझा, लेकिन ये पर्सन आज third party की तरफ है। अगर आप इंतज़ार कर रहे हो, आपने उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा, लेकिन आप दिल से जो बहुत दुखी हो। क्यों दुखी हो? कि ये इस पर्सन ने आपके मन में है कि इस पर्सन ने आपको धोखा दिया, चीट किया, प्यारी मीट, इन्होंने ऐसे नहीं, इन्होंने ऐसे आपको चीट समझ सकते हैं, प्यार से, प्यारी बातों से, जैसे इमोशनल इंसान को हैंडल करते हैं, इस पर्सन ने आपको इस तरह हैंडल करा है कि आप बोल भी ना सको। अगर ये लड़ते तो आप लड़ते, इन्होंने मीठे मीठी बातें करके अपने से कुछ मजबूरियां बताई होंगी जिससे आप, आप इस चीज़ में बैठ गए। अदरवाइज़ आपको ये पर्सन जानते थे इतना रिश्ता प्यारा है, अगर मैं गर्मा गर्मी या कुछ कहूँगा या डरावा डालूँगा तो ये बातें बात भड़क सकती है, क्योंकि जो तेज कपट वाला इंसान होता है उससे पीछा छुड़ाना आसान होता है, जो इमोशनल होता है उससे कई बार छुड़ाने में दिक्कतें आती हैं। तो आपके पर्सन ने आपको इस तरह से अपने से सेपरेशन फेस में डाल दिया, और सेपरेशन फेस में इनका कोई क्रश भी, third party फैमिली भी, फाइनेंस कुछ भी हो सकता है। थोड़े से ये पर्सन जो है फाइनेंस को लेके भी प्रायोरिटी काफ़ी रखते हैं। अभी उम्मीद की किरण ख़त्म नहीं हुई, ये भी बताते हैं। ये कार्ड ये बताता है third party और आपके पर्सन का जो कनेक्शन है वो है कार्मिक कनेक्शन। ये देखिए, ब्रेकअप के बाद ये इंसान जो है किसी लायक नहीं रहा। आपसे अलग होकर अगर आपको वो ये खुश है तो नहीं खुश, गलतियां इतनी करी है कि पछतावा भी बहुत है, पास्ट की चीज़ों को याद भी करते हैं, सिर उठाने लायक नहीं है। देखिए ये जो पर्सन है आपके अंदर से अपने आप में बहुत गिल्ट कर रहे हैं। गिल्ट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि अपनी गलतियां अब नज़र आ रही हैं। उस टाइम तो जोश था ज़्यादा, वो बनने लगे थे इज्जतदार, कई बातें घुमा घुमा के आपको करी। अब ये इंस-, इंसान की ज़िंदगी अगर आपकी ऐसी है तो इनकी ऐसी है। रात को जब भी अकेले होते हैं आपके बारे में सोचते हैं, मैनिफेस्ट करते हैं, प्रे करते हैं, हैं, और उनको ऐसे लगता है अकेलापन, ये third party उसकी लाइफ में कब तक सही होगी। और third party की अगर मैं बात करूं, third party जो है एक किस्म की लालची इंसान है, ग्रीडी।
उसको फाइनेंस के अलावा कुछ नहीं नज़र आता, उसका तन भी फाइनेंस, मन भी फाइनेंस, धन तो है ही फाइनेंस। जहाँ अपना प्रॉफिट हो वही भागने वाली इंसान है, चाहे इनकी कोई क्रश है और चाहे इनकी फैमिली है। इनको ये ऐसी third party ऐसी नेचर की है, दुनिया जाए बाढ़ में अपना काम बनता तो बाढ़ में जाए जनता, मतलब अपना फ़ायदा पहले। इसी लालच की वजह से अगर इसको इस कंडीशन में है, अगर आपके पर्सन के अलावा कोई और ऑफर अच्छी मिल जाती है, कोई लालची भी मिल जाता है, तो ये मिनट में पासा चेंज कर लेने वाला third party का हिसाब है। third party की इस टाइम जो टेंशन है आपके पर्सन को लेके, वो चीज़ें जो है आगे तक ले जाना चाहती है, मैरिज तक ले जाने चाहती है। अगर उनकी फैमिली है तो वो चाहती है कि कोई और इनको रिश्ता आए या कोई और हो तो जो इनकी ज़िंदगी का जीवन साथी बने। अगर वो क्रश है तो वो खुद इनके साथ अपनी लाइफ स्पेंड करना चाहती हैं। उसकी इंटेंशन है कुछ third party, उसकी इंटेंशन है आपके पर्सन को किसी भी तरीके से अपने काम काबू में करना। इस ये तो third party की मन में ये चल रहा है आपके पर्सन को लेके, लेकिन आपके पर्सन के मन में है आप, आपके पर्सन के मन में हो आप, लेकिन third party कई बार आपके पर्सन को रिझाने के लिए काफ़ी अच्छा अपना ड्रेसअप करती है, काफ़ी अच्छा सजती सवर सज स्मार्ट बन के दिख आती है, ताकि आपका पार्टनर जो है उस पर फिदा हो जाए। अदाएं जैसे होता है ना, कई तरह के अपने हथकंडे हर तरह के अपनाने, जिससे वो पर्सन का मन भटके, दिमाग भटके, तन भटके, तो उसकी चीज़ें सही हो। third party की सोच है सिर्फ इस पर्सन को पाने के लिए, लेकिन यहाँ गाइस कुछ नहीं होता हुआ दिख रहा उसका, क्योंकि ये कार्मिक कनेक्शन है। जब तक आपके पर पर्सन के कर्मा क्लींज हो रहे हैं तब तक third party का बोलबाला है। आने वाले टाइम पे अगर इस टाइम मैं बात करूं तो ये बॉटम जो आया ना फाइव ऑफ वॉन्ड्स का, third party का ये बता रहा है कि दिल और दिमाग में उलझने बहुत है, और वो उलझनों का कारण कौन है? आप। क्योंकि जहाँ ये पर्सन को झुकता हुआ देखती है, आपके लिए देखती है कि इतने सीरियस है, कभी आपकी बातें भी करते होंगे तो जब मन उदास होगा तो समझ जाती होगी कि ये ध्यान इनका आप ही की तरफ है।
ये पर्सन जो रात को लेटते हैं तो divine से ही प्रे करते हैं, कहते हैं परिवार भी बचा रहे और प्यार भी बचा रहे। इनको रात को ऐसे लेटते हैं जैसे उनको लगता है कि कांटों पे बिस्तर इनका बिछा हुआ है, क्योंकि ये आपके लिए पैशनेट बहुत है। भले ही इनके आसपास के लोग इनको आपके लिए भड़काते भी हैं, लेकिन ये पैशनेट इतना है कि इनको अपना बिस्तर कांटों का भरा हुआ लगता है। घंटों आपको स्टोक करते रहते हैं, देखते रहते हैं, बातें करते रहते हैं, ऑनलाइन देखते हैं, उसमें व्हाट्सएप में देखते होंगे, अगर व्हाट्सएप ना होगा तो फेसबुक पे आपको प्रोफाइल चेक करते होंगे। तो ये जो पर्सन है ऐसे हैं, तो third party के साथ इस वजह से third party के दिल और दिमाग में उलझने भी रहती है और आपके पर्सन के साथ third party का लड़ाई झगड़ा भी काफ़ी रहता है। ये फाइव ऑफ सोर्ड्स का, वॉन्ड्स का कार्ड ये भी बताता है कि इन दोनों के, आपके पर्सन और third party के आर्गुमेंट का काफ़ी लोगों को भी पता है। बिना बात पे third party जो है चिड़चिड़ी रहती है और आपके पर्सन के साथ ये कार्ड ये भी बताता है पंगे लेती है, औरों को भी बताती है कि ये मेरे साथ ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है, मैंने इतना किया, इन्होंने कदर नहीं करी। लेकिन आपके पर्सन को आपकी ब्यूटी याद आती है, आपका प्यार याद आता है। वो इस चीज़ को भी समझते हैं कि आप उनका वेट कर रहे हो बड़े दुखी मन से, फ़ोन कॉल मैसेज का इंतज़ार कर रहे हो, आपको सुंदरता, आपका ड्रेस अप और आप वेल सेटल हो, इन चीज़ों को देख के मन ही मन आपके पर्सन बहुत याद भी करते हैं और गाइस खुश भी होते हैं। इंतज़ार को बता रहे हैं, मैनिफेस्ट करते हैं, अपने आप को ना इतने दुखी होते हैं कि हील करने की कोशिश कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं। दो दो कार्ड देखिए, तीन तीन कार्ड गाइस मैनिफेस्ट किए हैं। क्या इनकी कबूल नहीं होगी? होगी। ये पर्सन मैनिफेस्ट कर रहे हैं, हील कर रहे हैं, चीज़ों में बैलेंस बना रहे हैं। और ये देखिए divine के आगे भी प्रे कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, गुहार कर रहे हैं कि हे प्रभु मेरे पर्सन, मेरा ये रिश्ता अच्छी जगह लग जाए। और मुझे ये तीन कार्डों से लगता है कि आप भी अंदर ही अंदर मन ही मन में काफ़ी मैनिफेस्ट करते हो। तो गाइस ये पर्सन आपकी तरफ ये कार्ड बताता है आने वाले हैं, आपकी तरफ आने वाले हैं, क्योंकि यहाँ न्यू बिगिनिंग का आने की सोच रहे हैं और चीज़ें आगे तक ले जाने की सोच रहे हैं। और इस ये ये भी इस चीज़ को जानते हैं कि इस रिश्ते के पाने के लिए काफ़ी एफर्ट लगाने पड़ेंगे, बिना एफर्ट के यहाँ तक गाड़ी नहीं चलेगी। सोच रहे हैं आपकी तरफ आने के लिए, उलझनों में बहुत घिसे हुए हैं। आप ये देखिए third party भले ही कितना सोचे, ये पर्सन जो है third party के चुंगल में अभी भी फंसे हुए हैं, लेकिन मन की धारणा अब इनकी आपके साथ है। third party बड़े रायता फैलाती है। ये कार्ड ये बताता है कि काफ़ी आर्गुमेंट, उलझने, लड़ाई झगड़ा और लोगों का इंटरफेयर सब कुछ है अब आपके पर्सन और third party के बीच में। भले ही ये आपको इन चीज़ों का ना पता हो, ये काफ़ी अंदर तक बात फैल गई है और वो बात जो थी आप तक वो बाहर तक आ गई है। ये पर्सन जो गोल्ड माथे पे सेहरा बांध के यानी कि आपकी तरफ आना चाहते हैं और ये काफ़ी एफर्ट लगाएंगे तभी आप आएंगे, इस चीज़ का इनको आभास है। तो चलिए देखते हैं, ये रहा बॉटम, ये रहा बॉटम, देखते हैं ये पर्सन एक्शन लेंगे भी या सोचते ही रहेंगे, क्योंकि ये जो five of wands, four of swords, ten of swords, ये जो कार्ड है आपको गाइज मैं ये भी बता देती हूँ, यहाँ कुछ लोगों के पर्सन फोर ऑफ पेंटिकल्स का बताता है कि अभी इतने सीरियसली नहीं है आपके रिश्ते के लिए। फोर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट लोग अभी भी third party के चुंगल में हैं, पूरी तरह आभास इनको नहीं हो पाया, ये उसकी सुंदरता या फाइनेंस के पीछे झुके पड़े हैं। चलो बल्ले बल्ले हो गई है, शावा शावा हो गई है। आज लोहड़ी है, पंजाबी गाना डाला मैंने। देखिए हेरोफेंट का कार्ड बता रहा है कि ये आएंगे भी और मैरिज तक चीज़ें आपकी जाएंगी भी, लेकिन एक एडवाइस के साथ और खूब सारे एफर्ट के साथ ये आएंगे। मैंने सोच रही थी पता नहीं एक्शन लेते कि नहीं लेते, क्योंकि आज एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड नहीं आया, टावर का कार्ड नहीं आया, ट्रांसफॉर्मेशन का, लेकिन यहाँ पे आपकी तीन तीन गाइस मैनिफेस्ट के कार्ड थे, क्यों नहीं उनकी होगी। मैनिफेस्ट आप भी करते हो वो भी करते होंगे, तो तीन तीन कार्ड है, उनकी मैनिफेस्ट कबूल जरूर हो गई। चलिए अब देखते हैं, वो आते हुए तो दिख रहे हैं, कब आएंगे।
गाइस आपके जो आने वाले टाइम के कार्ड है वो बहुत ही प्यारे आए हैं, लेकिन ये कार्ड, फर्स्ट कार्ड ये बता रहा है कि आते हुए आएंगे तो सही, लेकिन काफ़ी मजबूरियों में, काफ़ी संघर्ष के बाद आपकी तरफ आएंगे और ये पर्सन जो है आपको प्रपोज भी कर।